नमस्कार, kashish news का डिजिटल प्लेटफॉर्म देख रहे हैं आप और आपके साथ मैं हूं शिखा सरोज सिंह। 20 मई 2014 ये वो तारीख है जब लोकसभा चुनाव में करारी शिकस्त मिलने के बाद नीतीश कुमार ने चौंकाने वाला फैसला लेते हुए कैबिनेट के सहयोगी और अपने सबसे भरोसेमंद महादलित नेता जीतन राम मांझी को बिहार का मुख्यमंत्री बना दिया था। कहा जा रहा है कि तब नीतीश की पहली पसंद आरपीसी सिंह थे और उनके नाम पर सहमति नहीं बन सकी। खैर, बाद में क्या हुआ सब जानते हैं। कहा जाता है कि नीतीश की कृपा से मुख्यमंत्री बने मांझी कुछ दिनों में ही अपने मन का करने लगे और जब नीतीश ने उन्हें गद्दी छोड़ने के लिए कहा तो मांझी ने इस कुर्सी पर बने रहने के लिए हर वो जतन किए जो वो कर सकते थे। हालांकि सामने नीतीश जैसे चाणक्य थे, लिहाजा तमाम तिकड़मबाजी करने के बावजूद उन्हें पद से हटना पड़ा। 2 फरवरी 2024 को भी नीतीश की तरह ही Hemant ने जेल जाने से पहले चंपाई सोरेन को झारखंड का मुख्यमंत्री बना दिया। कहा जाता है कि तब भी Hemant की पहली पसंद Kalpana सोरेन थी, लेकिन बताया जाता है कि विधानसभा की सदस्य नहीं रहने के चलते या फिर यूं कहें कि परिवारवाद के आरोप से बचने के लिए Hemant ने अपने पिता शिबू सोरेन के सबसे भरोसेमंद चंपाई सोरेन को मुख्यमंत्री बनाना मुनासिब समझा। हालांकि तब Hemant चाहते तो Kalpana सोरेन को भी मुख्यमंत्री बना सकते थे और छह महीने के भीतर गांडे सीट से चुनाव लड़ाकर विधायक बनाकर उन्हें कंटिन्यू कर सकते थे। खैर, चंपाई एक सौ बावन दिनों तक सीएम बने रहे, तब तक जब तक Hemant जेल से बाहर नहीं निकले। जी हां, जेल से बाहर निकलने के बाद सोनिया गांधी सहित वरिष्ठ नेताओं की सलाह पर Hemant ने चंपाई को हटाकर खुद मुख्यमंत्री की गद्दी पर कब्जा जमाया। कहा जाता है कि चंपाई सोरेन मांझी की तरह ही सीएम की कुर्सी छोड़ने को तैयार नहीं थे, या फिर यूं कहें कि कसक और ये टीस अब उन्होंने बगावत का झंडा बुलंद कर लिया है। Hemant सोरेन पर पोस्ट के जरिए कई गंभीर आरोप लगाने के बाद अब वो अलग संगठन खड़ा करने में जुटे हुए हैं। कुछ हद तक उन्हें कामयाबी भी मिल रही है और इससे Hemant सोरेन और जेएमएम बेचैन भी नजर आ रहे हैं। Hemant सोरेन की ओर से लगातार कोल्हान के उन विधायकों को एकजुट रखने की कोशिश की जा रही है जिनके बारे में चर्चा थी कि वो चंपाई के साथ झामुमो से अलग अपनी राह चुन सकते हैं। खैर, इसमें Hemant कितने कामयाब हुए ये तो आने वाला वक्त बताएगा, लेकिन इस पूरे प्रकरण ने Hemant सोरेन को इतना जरूर सिखा दिया है कि अब उन्हें किस पर भरोसा करना है और किस पर नहीं। अगर आप गौर करेंगे तो आपकी आंखों के सामने ये झलकने लगेगा कि चंपाई सोरेन को मुख्यमंत्री बनाने और जेल जाने से लेकर अब तक वो अपनी पार्टी के किसी नेता पर एतबार करने के बजाय अपनी धर्मपत्नी Kalpana सोरेन को राजनीति की बारीकी सिखाते नजर आ रहे हैं।
पढ़े लिखे और समझदार होने के कारण Kalpana सोरेन भी पति की हर उम्मीद पर खरा उतरने में कोई कोर कसर नहीं छोड़ रही हैं। वो घर की चार दीवारी से निकलकर गांडे विधानसभा से चुनाव जीतने के बाद लगातार जनता के बीच जा रही हैं और बात चाहे Hemant की गैर मौजूदगी के समय की हो या फिर उनके जेल से बाहर निकलने के बाद की, दोबारा मुख्यमंत्री बनने के बाद से तो Kalpana सोरेन मुख्यमंत्री Hemant सोरेन के साथ साय की तरह नजर आ रही हैं। कोई भी सरकारी या गैर सरकारी कार्यक्रम हो, Kalpana सोरेन हमसफर की तरह Hemant सोरेन के साथ कदम से कदम मिलाकर चल रही है। और यही नहीं, इस दौरान चाहे जनता के बीच जाकर सरकार और पार्टी की उपलब्धियों के बारे में बताना हो या फिर भाषण के जरिए अपनी बात रखने की, वो हर जगह खुद को साबित कर रही हैं। कुछ लोग तो अभी से ही ये भी कहने लगे हैं कि Hemant सोरेन से Kalpana सोरेन इतने कम दिनों में ही दो नहीं बल्कि चार कदम आगे निकल चुकी हैं, क्योंकि वो अपनी बातों से आम जनता से ज्यादा कनेक्ट कर लेती हैं। खासतौर पर आधी आबादी यानी आदिवासी मूलवासी महिलाओं के बीच Kalpana सोरेन बेहद लोकप्रिय होती जा रही है। जहां भी उनकी सभा होती है, काफी संख्या में महिलाएं उन्हें सुनने के लिए पहुंच रही हैं। सिर्फ महिलाएं ही नहीं बल्कि यूथ में भी उनका अच्छा खासा क्रेज नजर आ रहा है। युवा भी Kalpana सोरेन की मिलनसार और जादुई व्यक्तित्व से बेहद प्रभावित हैं और उन्हें लगता है कि Kalpana सोरेन में वो काबिलियत है जो अपने पति Hemant सोरेन के साथ मिलकर आने वाले दिनों में झारखंड की दशा और दिशा वो बदल सकती हैं। Kalpana सोरेन के बढ़ते राजनीतिक कद को देखते हुए झारखंड की राजनीति को समझने वाले विश्लेषक ये कहने लगे हैं कि अगर Hemant सोरेन पर खुदा न खास्ता कोई आफत आती है तो तब उन्हें किसी को अपना उत्तराधिकारी चुनना पड़ता है। तो फिर जिस तरह से Lalu प्रसाद यादव ने 25 जुलाई उन्नीस सौ सत्तानवे को अपनी पत्नी राबड़ी देवी को मुख्यमंत्री बनाकर चौंका दिया था, ठीक उसी तरह Hemant सोरेन किसी दूसरे पर भरोसा जताने के बजाय अपनी धर्मपत्नी Kalpana सोरेन को कमान सौंप सकते हैं। और कमोबेश ये मैसेज झामुमो और महागठबंधन के नेताओं को भी मिल चुका है। और इस पूरे मामले को लेकर आपकी क्या राय है, आप क्या सोचते हैं, ये हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। नमस्कार।